कि पाइन की सर्जरी के लिए जो सबसे इंपोर्टेंट बात है वह है कि स्पाइन की सर्जरी से पहले अल्रेडी कितना डैमेज कितना एफेक्ट हो चुका है कि उसकी टाइमिंग क्या है कि सर्जरी की टाइमिंग इंजूरी के किस लेवल पर किस कंडिशन में हुआ है यदि पूरी तरह से डैमेज है पाउम बिल्कुल नहीं चल रहा है पिशाम रुका हुआ है तो फिर सर्जरी के बाद उसके रिकवर करने के चांसे काफी कम हो जाते ह सब्सक्राइब बचा हुआ है तो उसमें रिकवरी की चांसे होते हैं कि बसरते की जल्दी से जल्दी उसकी सर्जरी कर दी जाए यदि थोरा मुरा लोग चल रहा है वेट करता रहता है और फिर चलना बिल्कुल बंद हो गया तब सर्जरी करने से ज्यादा फाइदा नहीं ह होते हैं